38 तरणताल 15 सिंतेटिक होकी स्टेडियम और 3 सिंतेटिक रणिंग ट्रैक भी आज अत्तरप्रदेश के पास मौजूद हैं इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम 2 छात्रावास 16 अत्याधुनिक जिम 47 सिंतेटिक टैनिस कोड 20 और डार्मेट्री 19 जूडो हाल 2 कुस्ती हाल 13 सूटिंग रेंज 6 इंडोर बॉलीबॉल हाल 2 और वेट लिप्टिंग के हाल 12 सिंतेटिक बास्केट बाल कोड ये 14 आज प्रदेश के अंदर वर्तमान में पनकर के तयार हुए हैं और प्रदेश सरकार ने एक बड़े लक्से को दिहान में रखकर के कारे करना प्रारम किया है जिसमें 57 हजार से दिक गराम पंचायते हैं उत्तर प्रदेश के अंदर और हर गराम पंचायत में खेल का मैदान हो बच्चे वाँ खेलें हर हमारे पास 826 विकास खंड है इन 826 विकास खंड में मिनी स्टेडियम हो मिनी स्टेडियम के लिए वहाँ पर जिला प्रसासन से कहा जा रहा है जमीन आरकसित कने कम से कम पांच एकर लैंड तो कम से कम होन चीम नी स्टेडियम के लिए और जन्पदस्तर पर एक एक स्टेडियम हो स्टेडियम के निर्माण के साथ-साथ हर गराम पंचायत में ओपन जिम का निर्माण भी हो यूअग मंगल दल और महिला मंगल दल हर गराम पंचायत में उन्हें स्पोर्स की टुपलब दिकराए जा रहे हैं कहीं बॉली बॉल, कहीं फुटबॉल, कहीं किरकेट, कहीं पे होकी कहीं पे अलग-अलग खेलों के ले जहां यहां कारेकरम तेजी के साथ आगे बढ़ाने का कारे किया जा रहा है तो साथे साथ जो अन्तरास्ति अस्तर क्या पूर अलम्बिक के, कोमन वैल्ट गोइामस के, एसियन गेमस के जो पूर खिलाडी रहे हैं बिस्वा चेंपिउंद्सिप के जितने भी पूर खिलाडी है इन खिलाडीयों को भी हम प्रसिक्सक की रूप में तैनाथ कर सकें इसके लिए भी विभाग से कहा गिया है कि वहाँ special incentive दे करके उन खिलाडियों को प्रसिक्सक की रूप में तैनात करें और इसके लिए उन्हें हर प्रकार से आगे वढ़ाने का कारे करें प्रदेश के अंदर खिलाडियों के लिए उनके प्रोतसाहन के लिए हर वर्स हम लोग जो किसी भी अंतरास्तिय प्रतियुक्ता में जो खिलाड़ी प्रतिभाग करता है और पुरुसकार प्राप्त करता है उनके ले प्रदेश के अंदर पुरुसों में प्रदेश के अंदर हम लोगोंने लक्षमन पुरुसकार और महला वर्ग में ऐसे खिलाडियों के लिए रानी लक्षमी बाई पुरुसकार के गोचना की है जिसमें सरकार उन्हें नगत रासी के साथ साथ उन्हें इस से इसके प अरजुन पूरुषकार द्यान चंद पूरुषकार या खेल लत्न पूरुषकार या पदम पूरुषकार खिलाडियों को जिने प्राप्त हुआ है कि बित्त ये सायता प्रदे श्रकार देती है जो विर्द और असक्त विप्दा गरस्त राज्यस्तर के खिलाड़ी हैं उन्हें चार हजार रुपे राश्तियस्तर के खिलाड़ी को छे हजार रुपे और अंतराश्तियस्तर के खिलाड़ी को दस हजार रुपे प्रतिमाब बित्तिय सायता प्रदेश सरकार उन्हें उपलब्द करवाने का कारेक कराती है एक लब्व्य केड़ा कोस का भी गठन प्रदेश के अंदर किया गया है और साथ साथ उत्तर प्रदेश के अंदर पहला स्पोर्स इन्वस्टी का निर्माण भी हम लोग मेरट में कर रहे हैं मेरट मेजर ध्यान चंज के नाम पे आज वहाँ पे एक स्पोर्स इन्वस्टी का निर्माण का कारी युद दस्तर पर आगे बढ़ा है इन सभी कारिक्रमों को तेजी के साथ आगे बढ़ाने के लिए आज प्रदेश सरकार ने प्रधान मंत्री मोदी जी के मार्ग दर्सन में उनके नित्रत्व में जो एक कारिक्रम चले है पुरे देश के अंदर उतर प्रदेश ने आज इस फिर्ड में अलग लग कारिक्रम बना याद रखना भारतिय मनीशा कहती है कि सरीर माध्यम खलु धर्म साधनम यानि जीवन में एक सरस्रेष्ट जीवन यापन करने के लिए जो भी साधन है वो स्वस्त सरीर से ही संभव हो सकते हैं और स्वस्त सरीर के लिए आपको हर कारे के साथ एक विवस्ति तरीके से जुड़ने के लिए एक मंच चाहिए यह जो खिलाडी यहाँ पर हैं जिन्होंने मेडल जीते हैं एक यवल मेडल और पुरुसकार यह नहीं प्राप्त होने वाले हैं इन खिलाडियों को उत्तरप्रदेश सरकार की नौकरियां भी इनका अन्तजार कर रही हैं अभी तोक्यो ओलम्पिक मेडल जीतने के लिए सी ललित कुमार उपध्या को हम लोगोंने सीधे डिप्ती स्पी के पत से प्रदेश के अंदर उन्हें यह स्थान उन्हें निक्ति पत्र दिया है इसके लावा अन्य तमाम खिलाड़ी इस समझ में प्रदेश के अंदर इन्होंने यहां पर उन्हें प्रदेश के अंदर हमें ने यहां पर प्रदेश सरकार ने उन्हें निक्ति पत्र दे करके सम्मानित किया है प्रदेश सरकार आज उन लोगों को अपने साथ जोड़ रही है क्रिकेट के लिए सुस्री दिप्ति सर्मा, एथलेटिक्स के लिए सुस्री पारूल चोधरी, शोटिंग खिलाडी में अखिल स्योडान, कवड़ी में अरजुन देशवाल इस सभी प्रदेश सरकार में डिप्ति स्बी के पत्पर सीधे सीधे भरती किये गए हैं और जूरो खिलाडी के रूप में सी बिजय कुमार यादो को और कुस्ति खिलाडी के रूप में सुस्ति दिव्या काकरान को ये नायब तैसिलदार की सीधी निक्ति नहीं खिलाडी के रूप में तर प्राची रोहा समय पुनीत कुमार को जिलाय युवा कल्यान यं प्रादिशिक दल अधिकारी के रूप में निक्ति पत्र प्रदान किया गया है। और इसके अत्रिक्त प्रदेश सरकार यानि यूपी फुलिस में अलग-अलग विभागों में भी 200 चैंपियनसिप या राश्टी अस्तर के खिलाडियों को 500 ऐसे खिलाडियों को अब तक हम नुक्ति पत्र प्रदान कर चुके हैं और इसलिए मैं आप सभी यूपी खिलाडी से कहूंगा आपके सामने दो विकलते हैं आज आप देखते होंगे और देश के लिए चिंता का विसे भी होना चाहिए हम लोग अपने समय का उचित उप्योग करने की आदत आज भी नहीं डाल पाए फाल्टू के कारियों में हम लोगों का बहुत बड़ा समय जाता है एक यूपीडी के लिए जो सबसे बड़ा चैलेंज है वह है स्मार्ट फोन इसमार्ट फोन से जितना आप दूरी बना लेंगे जितनी जरुत हो उतना उप्योग करिए लेकिन अनावस्यक उसका उप्योग यह आपकी आई साइट को भी प्रभाइद करता है और आपके समय को भी और आपके स्रम को भी खराब करता है एक तो उससे जितनी दूरी बना पाएंगे उतना वह आपके लिए उचित होगा दूसरा है नसा एक खतरनाक है नसा नास का करण है जो नसे की तरफ गया तो मान के चलिए वो कहीं किसी लायक नहीं रह पाएगा किसी भी लायक नहीं रह पाएगा अपने आपको तयार करना और इसके लिए खेल की इतनी धेर सारी कारेक्रमों के साथ सरकार केंदर और राज्य सरकार आपके पास आईए आपके लिए प्रोथसान करने के लिए इसको भी जीवन का एक हिस्सा बनाईए जैसे प्रत्योगी प्रिक्साओं की तैयारी करने के लिए सुरू दिन से नौजवान तै कर लेता है एक छातर तै कर लेता है कि हम लोग मेरा जीवन का लक्से ये है